नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग अगस्त 2021 के Uttar Pradesh Current Affairs पे चर्चा करेंगे, जिसके तहत हम लोग 44 प्लस एमसीक्यू पे चर्चा करेंगे, साथ ही उसकी व्याख्या को भी विस्तार से हम लोग देखेंगे। ये उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर्स ही बहुत ही कारगर है, विशेषकर उत्तर प्रदेश के जितने भी रीजनल एग्जाम होते हैं उन सभी एग्जामों के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। विशेषकर यूपीपीसीएस पीटी एग्जाम होगा, यूपीपीसीएस का आरओ एआरओ एग्जाम होगा, साथ ही यूपी ट्रिपल एस सी के तहत लेखपाल, ग्राम पंचायत अधिकारी और पुलिस के एग्जाम होंगे, जैसे दरोगा, कांस्टेबल इत्यादि एग्जाम होंगे। उन सभी एग्जामों के मद्देनज़र ये बहुत ही उपयोगी करंट अफेयर होने वाला है। तो बने रहिए Examophobia यूट्यूब चैनल के साथ में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पहला है, अगली पीढ़ी की ब्रह्मोस मिसाइलों का निर्माण किस राज्य की डिफेंस कॉरिडोर में शुरू होने की संभावना है? ए ऑप्शन में तमिलनाडु, बी ऑप्शन में गुजरात, सी ऑप्शन में उत्तर प्रदेश, डी ऑप्शन में कर्नाटका। तो यहाँ पे पहले का सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, उत्तर प्रदेश में शुरू होगा। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं इसकी व्याख्या की। तो 24 अगस्त 2021 को ब्रह्मोस एरोस्पेस के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक डॉक्टर सुधीर कुमार मिश्रा के अनुसार रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन निकट भविष्य में उत्तर प्रदेश रक्षा औद्योगिक गलियारे के तहत लखनऊ में ब्रह्मोस की नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल का उत्पादन करेगा। साथ ही ब्रह्मोस की नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल के उत्पादन के लिए लगभग 200 एकड़ की भूमि की आवश्यकता होगी तथा इस परियोजना को पूर्ण करने के लिए लगभग 300 करोड़ रुपए की धनराशि भी निवेशित की जाएगी। इस परियोजना के माध्यम से लगभग 500 अभियंताओं एवं तकनीशियनों को प्रत्यक्ष रूप से तथा 5000 लोगों को अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार भी प्राप्त होगा। इस मिसाइल के उत्पादन की योजना के लिए एंसिलरी यूनिट्स भी स्थापित होंगी। इनके माध्यम से लगभग 10,000 लोगों को रोजगार भी मिलेगा। लखनऊ में ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण होने से उत्तर प्रदेश राज्य देश का एरोस्पेस और डिफेंस हब बनने की ओर तेजी से अग्रसर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, मिशन शक्ति के तीसरे चरण की शुरुआत अगस्त 2021 में किस राज्य में की गई?
तो यहाँ पे दूसरे का सही जवाब है ए ऑप्शन उत्तर प्रदेश राज्य में की गई, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं इसकी व्याख्या की। 21 अगस्त 2021 को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आयोजित एक कार्यक्रम में मिशन शक्ति के तृतीय चरण का शुभारंभ किया गया। वहीं मिशन शक्ति का यह चरण 31 दिसंबर 2021 तक आयोजित किया जाएगा। इस चरण के तहत लगभग सभी उनसठ हजार ग्राम पंचायत भवन में मिशन शक्ति कक्षा लागू किया जाएगा एवं एक लाख महिला स्वयं सहायता समूह भी बनाए जाएंगे और एक हजार दो सौ छियासी थानों में पिंक शौचालयों का निर्माण भी किया जाएगा। इसके अलावा कन्या सुमंगला योजना के तहत मुख्यमंत्री 1.5 लाख नए लाभार्थियों के बैंक खातों में 30.12 करोड़ रुपए भी ट्रांसफर किए जाएंगे। इसके अतिरिक्त मिशन शक्ति के प्रथम व द्वितीय चरण में उल्लेखनीय प्रदर्शन करने वाली 75 महिलाओं को सम्मानित भी किया गया। इस अवसर पर उनसठ हजार ग्राम पंचायतों में मिशन शक्ति कक्ष का शुभारंभ हुआ और बदायूं में वीरांगना अवंतीबाई बटालियन के प्रांगण के शिलान्यास सहित विभिन्न कार्यक्रम भी संपन्न किए गए। एक बात ध्यान रखने वाली है यहाँ पे कि महिलाओं एवं बालिकाओं की सुरक्षा, सम्मान एवं स्वावलंबन के लिए राज्य सरकार द्वारा मिशन शक्ति संचालित किया जा रहा है। इसकी शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सन 2020 में किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, चंबल एक्सप्रेसवे के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहले कथन की बात करते हैं तो यह एक्सप्रेसवे 404 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे है। और दूसरा कथन है इसे भारतमाला परियोजना में शामिल किया गया है, हाल ही में शामिल किया गया है, ये कथन सही है। तीसरा है यह मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों से होकर गुजरता है और इसकी लंबाई की बात करें तो ये 404 किलोमीटर ही है। तो इस प्रकार से यहाँ पे तीनों ही कथन सही हो जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा डी ऑप्शन। अब बात करते हैं इसकी व्याख्या की। तो सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 26 अगस्त 2021 को बताया है कि 404 किलोमीटर लंबे चंबल एक्सप्रेसवे यानी आपका अटल एक्सप्रेसवे को भारतमाला परियोजना के पहले चरण में शामिल किया गया है। यह एक्सप्रेसवे मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के दूर दराज के इलाकों से गुजरते हुए निकलेगा और यह एक्सप्रेसवे 8,250 करोड़ की लागत से बनकर तैयार होगा। वहीं बात करें चंबल एक्सप्रेसवे जो झांसी के बाहर राष्ट्रीय राजमार्ग 26 और राष्ट्रीय राजमार्ग 75 की ग्रीन फील्ड कनेक्टिविटी जो 16.8 किलोमीटर है और राष्ट्रीय राजमार्ग 60 के द्वारका सर्किल से नासिक रोड खंड जो 5.9 किमी है को भारतमाला परियोजना में सम्मिलित किया गया है। ये यहाँ तक इसका डिस्क्रिप्शन हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा।
क्वेश्चन नंबर चौथा है, उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या करने का प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा है? तो यहाँ पे चौथे का सही जवाब होगा बी ऑप्शन, वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन नाम रखा जाएगा अगर ये पास हो जाता है केंद्र सरकार से। तो बात करते हैं इसकी व्याख्या की। तो यूपी सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन करने का प्रस्ताव भेजा है। यह प्रस्ताव केंद्रीय गृह मंत्रालय को भेजा गया है। इस संबंध में गृह मंत्रालय ने बताया है कि प्रस्ताव पर निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार संबंधित एजेंसियों से टिप्पणियां मांगी गई हैं, यानी विचार मांगे गए हैं। अगर ये प्रस्ताव पास हो जाता है तो झांसी रेलवे स्टेशन का नाम क्या हो जाएगा? वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। उत्तर प्रदेश के किस जिले में राइफल बनाने वाली फैक्ट्री इंडो रूस राइफल्स प्राइवेट लिमिटेड की स्थापना हुई है? ए ऑप्शन में बहराइच, बी ऑप्शन में मेरठ, सी ऑप्शन में अमेठी, डी ऑप्शन में कानपुर। तो यहाँ पे पांचवें का सही जवाब है सी ऑप्शन अमेठी में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छठवां। छठा नंबर क्वेश्चन है, विंध्याचल वाराणसी ट्रांसमिशन लाइन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह उत्तरी क्षेत्र और पश्चिमी क्षेत्र के बीच संपर्क प्रदान करेगा। दूसरा कथन है, 190 किलोमीटर लंबी ट्रांसमिशन लाइन चार नदियों गंगा, गोपद, मेयर और सोन नदी को पार करती है। तीसरा कथन है, यह पारेषण लाइन मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश से होकर गुजरती है। तो अब आपको बताना है कि कौन से कथन सत्य हैं। तो यहाँ पे छठे का सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, ये तीनों ही कथन सत्य हैं। चलिए बात करते हैं इसकी व्याख्या की। तो power grid corporation of India limited ने सात सौ पैंसठ kilowatt double circuit Vindhyachal Varanasi transmission line चालू की है। पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी पीवीटीएसएल ने निर्धारित लक्ष्य के अनुसार यह कार्य पूरा किया है। यह ट्रांसमिशन लाइन कॉरिडोर उत्तरी क्षेत्र और पश्चिमी क्षेत्र के बीच एक मजबूत संपर्क उपलब्ध करवाएगा और यह उत्तरी क्षेत्र पश्चिमी क्षेत्र में उद्योगों और घरों की विद्युत के विश्वसनीय प्रवाह में सक्षम बनाकर समग्र सामाजिक और आर्थिक प्रणाली को लाभान्वित भी करेगा। आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं इसका थोड़ा सा और डिस्क्रिप्शन। इस लिंक के चालू हो जाने से राष्ट्रीय ग्रिड की अंतर क्षेत्रीय विद्युत हस्तांतरण क्षमता में 4200 मेगावाट की वृद्धि हुई है, जिससे देश में कुल क्षमता की 1,10,750 मेगावाट हो गई है। वहीं बात करें 190 किलोमीटर लंबी ट्रांसमिशन लाइन कठिन भौगोलिक क्षेत्रों से गुजरते हुए चार नदियों गंगा, गोपद, मेयर और सोन को पार करती है। इस ट्रांसमिशन लाइन का बानवे किलोमीटर हिस्सा मध्य प्रदेश से और बाकी अट्ठानवे किलोमीटर उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है। इस परियोजना का पावर ग्रिड द्वारा टैरिफ आधारित प्रतिस्पर्धी बोली के तहत अधिग्रहण किया गया है। अभी हाल ही में पावर ग्रिड ने अपनी सहायक company power grid Jawaharpur Firozabad transmission limited के माध्यम से 1320 megawatt Jawaharpur thermal power project से बिजली की निकासी के लिए ट्रांसमिशन सिस्टम चालू किया है और संबंधित ट्रांसमिशन लाइनों के साथ फिरोजाबाद में भी 400 केवी सब स्टेशन का निर्माण हुआ है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां। अयोध्या में रामायण कॉन्क्लेव का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, जो 29 अगस्त से शुरू होकर 1 नवंबर 2021 तक चलेगा? तो यहाँ पे सातवें का सही जवाब है ए ऑप्शन रामनाथ कोविंद द्वारा, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। उत्तर प्रदेश के विभिन्न शहरों में रामायण कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाएगा। कई विशेष विशेषज्ञ और कथावाचक रामायण की विभिन्न घटनाओं पर चर्चा करेंगे। राष्ट्रपति ने बताया कि अयोध्या और रामायण अन्य देशों के साथ हमारे संबंधों को सांस्कृतिक शक्ति भी प्रदान करते हैं, इसलिए ऐसे कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाना चाहिए। उन्होंने अयोध्या में पर्यटन के लिए कई विकास परियोजनाओं का भी उद्घाटन किया। वह अयोध्या जाने वाले पहले राष्ट्रपति हैं। इससे पहले उन्होंने गोरखपुर में महायोगी गोरखनाथ विश्वविद्यालय का उद्घाटन भी किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा उत्तर प्रदेश के पहले आयुष विश्वविद्यालय की आधारशिला कहां पर रखी गई? तो यहाँ पे आठवें का सही जवाब है ए ऑप्शन गोरखपुर में। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं इसकी व्याख्या की। तो उत्तर प्रदेश के दौरे के दौरान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने गोरखपुर जिले के बाहट प्रखंड के पिपरी तरकुलहा गांव में उत्तर प्रदेश के पहले आयुष विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी। इसके अलावा उन्होंने गोरखपुर में महायोगी गुरु गोरखनाथ विश्वविद्यालय का उद्घाटन भी किया। गोरखपुर में अब चार विश्वविद्यालय होंगे, जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय, मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय और दो नए विश्वविद्यालय जिनका नाम महायोगी गुरु गोरखनाथ के नाम पर रखा गया है। वहीं आयुष विश्वविद्यालय को महायोगी गुरु गोरखनाथ उत्तर प्रदेश राज्य आयुष विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, तो चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री श्री कल्याण सिंह के बारे में, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया।
उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता कल्याण सिंह का 89 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वह राजस्थान और हिमाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल भी रह चुके हैं। वे एक अनुभवी प्रशासक और जमीनी स्तर के नेता थे। उन्हें उत्तर प्रदेश के विकास में उनके योगदान के लिए याद किया जाएगा। उन्हें बाबूजी के नाम से भी जाना जाता था। उन्होंने किसानों, युवाओं और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए कई प्रयास किए। वे 24 जून उन्नीस सौ इक्यानवे से 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे तक और फिर 21 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे से 12 नवंबर 1999 तक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। अयोध्या में बाबरी मस्जिद का विध्वंस उनके कार्यकाल में ही हुआ था। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौवां। उत्तर प्रदेश के किस जिले से उज्ज्वला 2.0 का शुभारंभ पीएम मोदी द्वारा 10 अगस्त 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एलपीजी कनेक्शन सौंपकर किया गया? तो उज्ज्वला 2.0 का शुभारंभ उत्तर प्रदेश के महोबा जिले से शुरू किया गया। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। उज्ज्वला 1.0 को 2016 में बीपीएल परिवारों की 5 करोड़ महिला सदस्यों को एलपीजी कनेक्शन प्रदान करने के लक्ष्य के साथ लॉन्च किया गया था। अप्रैल 2018 में 7 और श्रेणियों जैसे कि S C S T, P M A Y, A A Y, अति पिछड़ा वर्ग, चाय बागान, वनवासी, द्वीप समूह की महिला लाभार्थियों को भी उज्ज्वला 1.0 में शामिल किया गया था। लक्ष्य को संशोधित कर 8 करोड़ एलपीजी कनेक्शन प्रदान किए गए। सरकार ने लक्ष्य तिथि से 7 महीने पहले अगस्त 2019 में ही हासिल कर लिया था। वहीं वित्त वर्ष 2021-22 की केंद्रीय बजट में सरकार ने पीएमयूवाई योजना के तहत 1 करोड़ और एलपीजी कनेक्शन देने की घोषणा की थी। 1 करोड़ अतिरिक्त पीएमयूवाई कनेक्शन यानी उज्ज्वला 2.0 के तहत का उद्देश्य उन कम आय वाले परिवारों को जमा मुक्त एलपीजी कनेक्शन प्रदान करना है जिन्हें पीएमयूवाई के पहले चरण के तहत कवर नहीं किया गया था। वहीं उज्ज्वला 2.0 के तहत लाभार्थियों की पहली रिफिल और हॉट प्लेट निःशुल्क प्रदान की जाएगी। और उज्ज्वला 2.0 के तहत प्रवासियों को राशन कार्ड या पते का प्रमाण जमा करने की आवश्यकता नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं, देखते क्वेश्चन नंबर 10वां। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश में कितने खेलों को गोद लेने की घोषणा की है जिनको अगले 10 वर्षों तक फंडिंग किया जाएगा?
तो यहाँ पर दसवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, दो खेलों को गोद लिया है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। बात करें इसके व्याख्या की, तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा की है कि उत्तर प्रदेश सरकार मेरठ में मेजर ध्यानचंद के नाम पर एक खेल यूनिवर्सिटी बनाएगी। साथ ही प्रदेश सरकार दो खेलों को भी गोद लेगी, जिनका अगले दस वर्षों तक फंडिंग किया जाएगा। वहीं योगी सरकार ने प्रदेश के सभी आवासीय छात्रावास में खिलाड़ियों की डाइट मनी को ढाई सौ से बढ़ाकर तीन सौ पिछहत्तर रुपये प्रतिदिन कर दिया है। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने कहा है कि खेल विभाग में सहायक प्रशिक्षक के एक सौ पचास पद और प्रशिक्षकों के अन्य पद भी बढ़ाए जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, उत्तर प्रदेश की राजधानी के किस अस्पताल में प्रदेश की पहली एंटी रेबीज प्रयोगशाला का निर्माण किया गया है? तो यहाँ पे ग्यारहवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, लोकबंधु अस्पताल में जो है प्रदेश की पहली एंटी रेबीज प्रयोगशाला का निर्माण किया गया है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवां। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में एक कार्यक्रम में निर्यात उन्मुख फर्मों और स्टार्टअप के लिए एक महत्वाकांक्षी उभरते सितारे फंड यूएसएफ लॉन्च किया है? तो इसको कहाँ लॉन्च किया गया है? तो इसको लॉन्च किया गया है लखनऊ में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इस फंड का उद्देश्य सूक्ष्म, लघु और मध्यम कंपनियों को बढ़ावा देने के लिए धन की व्यवस्था करना है। फंड की स्थापना एग्जिम बैंक और सिडबी ने की है। यह योजना उत्तर प्रदेश में सफल होगी क्योंकि राज्य में एमएसएमई की संख्या सबसे अधिक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरहवां, उत्तर प्रदेश सरकार ने सुल्तानपुर जिले का नाम बदलकर क्या नाम रखने की योजना बनाई है? तो यहाँ पर तेरहवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, कुश भवनपुर नाम रखा जाएगा। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह है, ई संजीवनी और ई संजीवनी ओपीडी प्लेटफॉर्मों के माध्यम से परामर्श के लिए रजिस्ट्रेशन कराने वाले शीर्ष दस राज्यों में उत्तर प्रदेश किस पायदान पर है? तो यहाँ पे चौदह का सही जवाब है डी ऑप्शन, चौथा स्थान है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं इसकी व्याख्या की। तो ई संजीवनी के जरिए देश भर में एक करोड़ से अधिक लोगों को टेली परामर्श की सेवाएं अभी तक दी जा चुकी हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक ई संजीवनी सुविधा के माध्यम से रोजाना लगभग पिछहत्तर हजार मरीजों को सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। वहीं बात करें पिछले दस महीनों में इस सुविधा में एक हजार प्रतिशत से अधिक की बढ़ोतरी देखी गई है।
और ई संजीवनी और ई संजीवनी ओपीडी प्लेटफॉर्म के माध्यम से परामर्श के लिए रजिस्ट्रेशन कराने वाले शीर्ष 10 राज्य में आंध्र प्रदेश पहले पायदान पर, कर्नाटका दूसरे पायदान पर, तमिलनाडु तीसरे पायदान पर, उत्तर प्रदेश चौथे पायदान पर और गुजरात पाँचवें पे, मध्य प्रदेश छठे पे, बिहार सातवें पे, महाराष्ट्र आठवें पे, केरला जो है नौवें पे और उत्तराखंड जो है दसवें पायदान पर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में पुरातत्व विभाग के सर्वे में चौरी चौरा तहसील क्षेत्र के ब्रह्मपुर ब्लॉक के गौर सैरा गांव में कितने साल पुराना स्तूप और 13वीं शताब्दी की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं? तो आपको बताना है कि ये कितने साल पुरानी है। तो यहाँ पे 15 का सही जवाब है बी ऑप्शन, 2000 साल पुरानी है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 है। उत्तर प्रदेश सरकार ने साल 2020 के लिए उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान द्वारा लखनऊ के किस प्रोफेसर को विश्व भारती पुरस्कार से नवाजा है? तो यहाँ पे 16 का सही जवाब है डी ऑप्शन, ओम प्रकाश पांडे को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। ओम प्रकाश पांडे जो लखनऊ से हैं, उन्हें विश्व भारती पुरस्कार मिला है, जिसके तहत 5,01,000 रुपए की धनराशि उन्हें प्रदान की गई है। वहीं डॉक्टर विशन लाल गौड़ जो गाजियाबाद के रहने वाले हैं, उन्हें महर्षि वाल्मीकि पुरस्कार प्रदान किया गया है। इसके तहत उन्हें 2,01,000 की धनराशि प्रदान की गई है। तीसरा पुरस्कार मिला है डॉक्टर कमला पांडे को, जो वाराणसी की रहने वाली हैं और इन्हें महर्षि व्यास पुरस्कार प्रदान किया गया है, जिसके तहत इन्हें भी 2,01,000 की धनराशि प्रदान की गई है। चौथा पुरस्कार है डॉक्टर चंद्रगुप्त धर वर्णेकर को, ये नागपुर के रहने वाले हैं, इन्हें भी महर्षि नारद पुरस्कार प्रदान किया गया है और जिसके तहत इन्हें धनराशि प्रदान हुई है 1,01,000। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17 है। यूपी का वन विभाग किस शहर में देश का पहला डॉल्फिन ब्रीडिंग सेंटर बनाने जा रहा है? तो यहाँ पे 17 का सही जवाब है डी ऑप्शन, मेरठ में बनाने जा रहा है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसकी व्याख्या की बात करें तो ब्रीडिंग के बाद पैदा होने वाली डॉल्फिन को गंगा नदी में छोड़ा जाएगा। केंद्र सरकार ने 2009 में गंगेटिक डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया था। यूपी के बिजनौर बैराज से हसनापुर और नरौरा बैराज तक गंगेटिक डॉल्फिनों की संख्या बहुत ज़्यादा पाई जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18 है।
उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के निधन के बाद उन्हें सम्मानित करने के लिए राज्य सरकार ने कितने मेडिकल संस्थानों का नाम उनके नाम पर करने का फैसला किया है? तो यहाँ पे 18 का सही जवाब है बी ऑप्शन, दो मेडिकल संस्थानों का नाम बदलकर अब पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के नाम पे रखा गया है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय कल्याण सिंह के जन सेवा भाव को नमन करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जन भावनाओं के अनुरूप राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर तथा सुपर स्पेशलिटी कैंसर संस्थान चक गंजरिया लखनऊ का नामकरण स्वर्गीय कल्याण सिंह के नाम पर करने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री जी के नवीन निर्णय के अनुसार राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर का नाम अब होगा कल्याण सिंह राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर होगा। और दूसरा बदलाव हुआ है लखनऊ स्थित सुपर स्पेशलिटी कैंसर संस्थान चक गंजरिया अब Kalyan Singh super speciality cancer संस्थान चक गंजरिया लखनऊ के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, उत्तर प्रदेश के किस शहर में रहने वाले पारुल सिंह ने यूरोप महाद्वीप में 5642 मीटर की ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस पर चढ़ाई पूरी करके तिरंगा फहराया है? तो आपको बताना है कि वे उत्तर प्रदेश के किस शहर के रहने वाले हैं। तो यहाँ पे 19 का करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन, कानपुर के रहने वाले हैं। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 20, अयोध्या में राम जन्मभूमि की ओर जाने वाली एक सड़क का नाम किस पूर्व मुख्यमंत्री के नाम पर रखा जाएगा? तो यहाँ पे 20 का सही जवाब है ए ऑप्शन, स्वर्गीय कल्याण सिंह के नाम पे रखा जाएगा। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 21, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बन रही स्पोर्ट यूनिवर्सिटी का नाम अब मेजर ध्यानचंद के नाम पर रखा गया है? तो ये यूनिवर्सिटी कहाँ बन रही है? तो 21 का सही जवाब है डी ऑप्शन, मेरठ में बन रही है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 22, किस प्रदेश सरकार ने महत्वाकांक्षी कार्यक्रम एक जनपद एक उत्पाद के तर्ज पर एक जनपद एक कृषि कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये कार्यक्रम किसने शुरू किया है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने ये कार्यक्रम शुरू किया है। बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 23, उत्तर प्रदेश के किस जिले का नाम मयन नगर करने का प्रस्ताव पास हुआ है? तो मयन नगर किस जिले का नाम होगा? तो ये होगा मैनपुरी का। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
अगला है क्वेश्चन नंबर 24, उत्तर प्रदेश के किस जिले की दिव्यांग छात्रा रितु सिंह, जो केंद्रीय विद्यालय में पढ़ती हैं, ने सृजनात्मक वैज्ञानिक नवाचार के क्षेत्र में बाजी मारकर राष्ट्रीय बाल श्री पुरस्कार जीता है? तो वे किस जिले की रहने वाली है ये बताना है। तो 24 का यहाँ पे करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन, औरैया जिले की रहने वाली है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 25, उत्तर प्रदेश के किस जिले का नाम हरिगढ़ करने का प्रस्ताव पास किया गया है? तो हरिगढ़ किसका नाम होगा? तो अलीगढ़ का। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, उत्तर प्रदेश का पहला और उत्तर भारत का सबसे बड़ा मेडिकल डिवाइस पार्क कहाँ बनाया जा रहा है? तो 26 का यहाँ पे राइट आंसर है ए ऑप्शन, नोएडा में बनाया जा रहा है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। बात करते हैं इसकी व्याख्या की, तो उत्तर प्रदेश का पहला और उत्तर भारत का सबसे बड़ा medical device park Yamuna expressway विकास प्राधिकरण यानी ईडा के एरिया में बनाया जाएगा। ईडा ने इसके लिए गौतम बुद्ध नगर यानी नोएडा के सेक्टर 28 में 350 एकड़ जमीन तय कर दी है। इस मेडिकल डिवाइस पार्क में इंक्यूबेशन सेंटर भी बनाया जाएगा। यह सेंटर 5 एकड़ में बनेगा और इस मेडिकल डिवाइस पार्क के जरिए 5,250 करोड़ रुपए का निवेश भी होगा। साथ ही 20,000 से अधिक लोगों को रोजगार भी मिलेगा इससे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, आपराधिक मामलों की जांच में उत्कृष्टता व उच्च पेशेवर मानकों को बनाए रखने के लिए कितने पुलिस अधिकारियों को सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पे 27 का सही जवाब है, 27 का सही जवाब है बी ऑप्शन, 10 पुलिस अधिकारियों को सम्मानित किया गया है जो उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। बाकी जो है पूरे देश से एक सौ बावन पुलिस अधिकारियों को सम्मानित किया गया है। और किसने सम्मानित किया है? तो केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा इनको सम्मानित किया गया है। इनमें दिल्ली पुलिस के इंस्पेक्टर सतीश चंद्र शर्मा, जिनकी मृत्यु हो चुकी है, उनका नाम भी शामिल है। पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 2018 में की गई थी। पिछले साल यह पुरस्कार 121 पुलिस अधिकारियों को प्रदान किया गया था। वहीं उत्कृष्ट जांच के लिए केंद्रीय गृह मंत्री मेडल 2021 पाने वालों में 28 महिला पुलिस अधिकारी भी शामिल हैं। पुरस्कार पाने वालों में सीबीआई के 15, मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र पुलिस के 11-11 और उत्तर प्रदेश के 10, केरल व राजस्थान के 9-9, तमिलनाडु के 8, बिहार के 7, गुजरात, कर्नाटका व दिल्ली के 6-6 पुलिस अधिकारी सम्मिलित हैं। वहीं तेलंगाना के 5, असम, हरियाणा, उड़ीसा व बंगाल के 4-4, जबकि शेष अन्य राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों के पुलिस अधिकारियों को भी इस पुरस्कार से नवाजा गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, उत्तर प्रदेश के किस जिले की रहने वाली नेहा कुशवाहा को पर्यावरण संरक्षण की दिशा में उनके योगदान के लिए राष्ट्रीय युवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो बताना है कि वे किस जिले की रहने वाली हैं। तो 28 का सही जवाब है सी ऑप्शन, औरैया जिले की रहने वाली हैं। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29, 1 अगस्त 1925 को घटित काकोरी कांड को बदलकर अब नया नाम क्या कर दिया गया है? तो यहाँ पर 29 का सही जवाब है D option, Kakori train action कर दिया गया है नया नाम। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने एक व्यापक छात्र उद्यमिता नीति को मंजूरी प्रदान की है? तो यहाँ पे 30 का सही जवाब है ए ऑप्शन, आईआईटी कानपुर ने। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 31, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल जीवन मिशन के लिए वित्तीय वर्ष 2021-22 में उत्तर प्रदेश के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो यहाँ पे 31 का सही जवाब है ए ऑप्शन, 2400 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है उत्तर प्रदेश के लिए। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 32, अयोध्या में प्रस्तावित 84 कोसी परिक्रमा मार्ग को किस अन्य नाम से जाना जाएगा? तो यहाँ पे 32 का सही जवाब है बी ऑप्शन, एन एच दो सौ सत्ताईस बी के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33, उत्तर प्रदेश सरकार प्रदेश की कितनी ग्राम पंचायतों में सिटीजन चार्टर लागू करने जा रही है? तो यहाँ पे 33 का सही जवाब है डी ऑप्शन, सभी पंचायतों में। तो टोटल पंचायतें कितनी है? अट्ठावन हजार एक सौ नवासी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 34, उत्तर प्रदेश में अन्न महोत्सव का आयोजन कब किया गया था? तो यहाँ पे 34 का सही जवाब है डी ऑप्शन, 5 अगस्त को इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 35, प्रदेश में किस देश की हाईटेक तकनीक से सोनभद्र, आगरा, झांसी, महोबा, मुरादाबाद, संत कबीरनगर, सीतापुर और बाराबंकी जिलों में सब्जियां उगाई जाएंगी? तो ये तकनीक किस देश की है? तो ये तकनीक इजराइल की है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 36, युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने भारतीय पैरालंपिक दल के थीम गीत कर दे कमाल तू को जारी किया है। ये किस व्यक्ति द्वारा लिखा गया था?
तो यहाँ पे 36 का सही जवाब है बी ऑप्शन, संजीव सिंह द्वारा लिखा गया था। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, जो लखनऊ के रहने वाले हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, गृह मंत्री अमित शाह ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में फॉरेंसिक विज्ञान संस्थान की आधारशिला रखी? यानी फॉरेंसिक विज्ञान संस्थान की आधारशिला कहाँ पर रखी अमित शाह ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में? तो सैंतीस का सही जवाब है, तो सैंतीस का सही जवाब है सी ऑप्शन लखनऊ में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर में इंटरनेशनल स्किल यूनिवर्सिटी स्थापित करने का प्रस्ताव दिया है? तो अड़तीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, नोएडा में स्थापित की जाएगी इंटरनेशनल स्किल यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, उत्तर प्रदेश के किस जिले का नाम चंद्रनगर करने का प्रस्ताव उत्तर प्रदेश सरकार को भेजा गया है? तो यहाँ पर उनतालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, फिरोजाबाद का नाम जो है चंद्रनगर रखा जाएगा। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर चालीस, उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में जल जीवन मिशन के तहत कब तक हर घर जल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो यहाँ पर चालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, दिसंबर 2021 तक ये लक्ष्य रखा गया है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, उत्तर प्रदेश में जल्द ही दो नए कृषि विज्ञान केंद्रों की स्थापना किन जिलों में की जाएगी? तो इकतालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, मुरादाबाद और रायबरेली में किया जाएगा। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। उत्तर प्रदेश में पहले से ही 69 कृषि विज्ञान केंद्र हैं। इसके बाद सरकार ने 20 नए कृषि विज्ञान शुरू करने का फैसला किया है, जिसके तहत अभी दो जिसके तहत अभी दो नए कृषि विज्ञान केंद्र मुरादाबाद और रायबरेली में खोले जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोरोना महामारी में जान गंवाने वाले पत्रकारों के परिवारों को कितने रुपए की सहायता राशि देने का ऐलान किया है? तो यहाँ पर बयालीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, दस दस लाख रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर तैतालीस, अनाज से एथेनॉल तैयार करने वाला प्लांट उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थापित किया जा रहा है? तो यहाँ पे तैतालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, गोरखपुर में ये प्लांट स्थापित किया जा रहा है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर चवालीस और आज के Uttar Pradesh Current Affairs का अंतिम क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश के किस जिले का थारू बहुल बलई गांव इको टूरिज्म का केंद्र बनाया जाएगा? तो यहाँ पे चौवालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, बहराइच जिले का। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसी के साथ ही अगस्त 2021 का Uttar Pradesh Current Affairs का सीरीज यहीं पे खत्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching Examophobia YouTube channel.